आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हिंदी सुलब भरती सात्वी कप्षा का पाथ क्रमांग साथ जहा चाह वहा राह। पड़ो और समझो यह पाथ लिका है अनुरादा मोहिने। उनका जन 21 सितंबर 1901 को नाकपूर महाराष्ट्र में हुआ है परिचय। अनुवात के शित्र में अनुरादा मोहिने जी ने अमुल्य योगदान दिया है। तथा अपने विवीद पारिभाशिक कोशों की निर्मित में सहभाग। वैचारिक यवां ललित पुस्तकों का संपादन भी किया है। प्रस्तुत कहानी में लेखिका ने संकल्प शक्ति और उसके समुचित क्रियानवयन से असंभव काम को संभव करने की प्रेर्णा दी है। अब हम इस पार्टकास पस्टिकरन देखेंगे। कारण प्रार्थना मैदान पर न होकर कक्षा में संपन्न हुई। उपस्थिती लेते हुए गुरुजी ने देखा कि आज कक्षा में बहुत कम विध्यार्थी है। आज इतने विध्यार्थियों के अनुपस्थित रने का कारण क्या है। उन्होंने विध्यार्थियों से पूछा वही नाला गुरुजी सब ने एक स्वर में उत्तर दिया यह संभा गाव के ठीक बीच से एक नाला बहता था गाव की बस्ती नाले के एक तरब थे पाठशाला और खेत दूसरी तरब थे बरसात के दिनों में नाले में कई बार 4-5 फिट तक पानी भर चाता था बड़े बुजुर तो किसी तरब अपने गाव बैलों के साथ नाला पार कर खेतों में चले आते किन्तु पाठशाला आने के लिए नाला लांगना विद्यार्थियों के लिए संभव नहीं था जब-जब जोरों की बारिश होती उस दिन कक्षा में विद्यार्थियों की उपस्तिती पर असर पड़ता उपस्तिती याने अटेंडन्स अनिक बार विद्यार्ती पूरे सप्ता पाटशाला नहीं जा पाते इसके चलते गाव में बरसात नाले में भरा पानी पाटशाला से छुट्टी यह संभा की यही कहानी यह गीत गाव में प्रचलित हो गया था यहने जब भी नाले को पानी रहता तो बच्चे पाटशाला नहीं जा सकते थे तो वो सब खुशी में रहते थे और उन्होंने यह गीत भी बनाया क्या गीत है था वो गाव में बरसात नालों में भरा पानी पाटशाला से छुट्टी यह संभा की यही कहानी यह संभा यह गा टीचर पढ़ाते और बच्चे जा नहीं सकते तो उनका जो असर था उनके पढ़ाई पर होता था जो भी युनीट या जो भी कवीता है पाथ है शिक्षक लोग पढ़ाते तो वो छात्रों को समझ में नहीं आता जो अनुपस्तित रहते अच्छी श्रेणी लाने वाले विद्यार्थी भी वार्षिक परिक्षा में पीछे रह जाते सब परेशादन थे पर क्या करते मार्ग असंभव था असंभव में मुल शब्द संभव होता है जब हम यह शब्द देखते असंभव तो इसे अज अगर निकाल देते हैं तो कौन संभवना एक दिन एका एक काम कर गई हुआ यह कि उस दिन भारी वर्षा के कारण यह संभव के अधिकांश विद्यार्थी पाटशाला नहीं जा पाये थे तो सभी लड़के बारिश के कारण स्कूल नहीं गए तो सभी मित्र एक साथ आकर अब बातशित कर रहे थे तबी तुशार ने कहा अरे इस बर्गत के पेड़ में भूत है यहां क्यों बैटे हो भूत भूत सब कोरी कलपना और बक्वास है क्या हम में से किसी ने भूत देखा है सब केवल मन गड़न बाते है जुई ने कहकर बातचित आगे बढ़ा है आज एक और अनुपस्तिती लग गई मेरी अब तक 14 अनुपस्तित्या हो चुकी इस बरसात में उजवलाने परेशानी भरे स्वर में कहा मेरी तो कुल उपस्तिती ही शायद चाओद होगी शुबम ने कहा तो सभस पड़े लेकिन क्या हम हर बरसात में ऐसे ही चर्चा करते रहेंगे और अपनी पड़ाई का नुकसन होने दिंगे क्या हम ऐसे ही हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे आशिश ने गंबिर स्वर में पूछा हम कर भी क्या सकते हैं हम तो बच्चे हैं तुशार ने कहा सच कहा तुशार तुने हम बच्चे कर भी क्या सकते हैं हम बच्चे कर भी क्या सकते हैं, इस वाक्य को गीत की तरह घा कर, एक साथ तालिया बजा करवा बैटे, बच्चे जोर जोर से हसने लगे, तो जब भी बच्चे चर्चा करते हैं, आपस में बाचीत करते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, वैसे इन सभी दोस्तों ने गाना ही बना दिया हम बच्चे कर भी क्या सकते है हम बच्चे कर भी क्या सकते है हसो मत कोई कुछ कर सकता है तो वह हम ही है आत्मविश्वास भराईयस्वर दामिनी का था अब दामिनी ने क्या कहा हसो मत कोई कुछ कर सकता है तो हम हम ही है हर समस्य का निधान संभव है प्रकूर्ति ने विचार करने के लिए हमें बुद्धी दी है दामीनी क्या कहती है कि सभी समश्याए सभी प्रेश्णों का उत्तर होता है प्रकूर्ति ने याने नेचर ने निसरगनी हमें क्या दिया है बुद्धी दी है मुझे विश्वास है कि हम सब म गंबिर होकर समस्चा के हल के बारे में सोचने लगा। हल मिल गया। हम बरस्वात में भी पाठशला जा सकते हैं। आशिश की आखों में चमक और स्वर में उत्साह था। कैसे? सब ने एक साथ पूचा। हम नाले पर पूल बनाएंगे। पूल मित्रों के स्वर में आच्छरे को भाप कर आशिश ने आत्मविश्वास पूरवक उत्तर देते हुए का हा पूल। विज्यान की पुस्तक में हम सब ने पूल के जानकारी पड़ी है। जब कभी शार गये है बड़े बड़े पूल देखे भी है। अंतरजाल से हम जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं अंतरजाल याने इंटरनेट से तो पूल की जानकारी इंटरनेट भी आवाइलेबल होती है ऐसे बच्चे कही रहे है। गाव का नाला बहुत ज़्यादा चवडा नहीं है। हमें लगबग 10 फिट का पूल बनाना होगा। पूल बनाने का विचार जंगल की आग की तरह एसंबा गाव में फैल गया है। जंगल की आग की तरह याने बहुती जल्दी जल्दी यह विचार सब गाव में चर्चा का विशय बन गया। शुरू कर दिया। अब सबने तय किया कि हम मनालेपेपुल बनाएंगे और उन्हों ने इसका एक प्रकल्प बनाया और सबने एक प्रकल्प में क्या होता है। तो छोटी छोटी बाते क्या करनी है, कब करनी है, कितना पैसा लगेगा, किस पर कुनसी जिम्मेदारी होगी। य से हम प्रोजेक्ट कहते हैं सामगरी की सुची बनाई सामगरी खरीदने के लिए 20-20 रुपए एकत्रित करना आरंभ किया तो पुल बनाने के लिए जो भी साहित्य या सामगरी लगेगी उसके लिए पैसों की भी जरूरत थी तो सबने क्या किया 20-20 रुपए एकत्रित करना आ अब तक पाटशाला के शिक्षक और गाओ के लोग भी साहता के लिए आगे आ चुके थे और अब बच्चों का होसला देखके उनका आत्मविश्वास देखके गाओ के लोग भी आगे आए शिक्षक भी आगे आए और सबने मिलके उनको साहता की देखते देखते सामगरी के लिए आवश्यक राशी जमा हो चुकी थी अब पूल बनाने के लिए जितने पैसों की जरूरत थी वह सब राशी याने पैसा जमा हो चुका था बुजुर्गों का अनुभव युवाओं की शक्ती विद्यार्थियों का उत्सा सब साथ मिलकर काम कर रहे थे और इस नाले पे पूल बनाने के काम में सब लोग गाओ के साथ आए बुजुर्ग आए युवा लोग आए और विद्यार्थि भी साथ थे संगठी प्रयासों से काम आकार लेने लगा था याने काम धिरे धिरे प्रगती पर था सिमेंट के पाईप खरी दे गए पत्थर इकट्टे किये गाव के चगन बाबा नामकिक बुजुर ने प्रचुर मात्रा में रेत उपलब्धा करा दी। तो ये जो रेत है वो दान में मिल गई। पुल बनाने के लिए पुरे गाव के हाथ एक साथ मिट्टी का भराव करने लगे। तो ये पुल बनाने के लिए लोगों ने श्रम दा उनका जो स्वपन था कि नाले पे किसी भी हालत में पूल बनाएंगे वह स्वपन पूर्थियाने अब पूरा होने के लिए एक एक कदम याने धीरे धीरे वह पूरा हो रहा था काम प्रगति पर था अंतता आनन्द की वह सुबह भी आ गई वर्षो की कठिनाई दूर हुई केवल पंद्र दिनों में ग्रामीनों और विद्यारतियों के सामोहिक श्रमदान से पूल बनकर तयार हो चुका था श्रमदान गाव के सभी लोगों ने मिलकर अपना श्रम पूल बनाने के लिए दिया उसे हम श्रमदान कहते हैं याने श्रम का कोई भी मोवदला न लेना पूरे गाव के लिए एक अध्भूत उपलब दी थी सबी ने एकता संगटन और श्रमदान का महत्व भी समझा था बरसात में इस बार भी नाले में पानी भरा था पर विद्यार्ती हस्ते खेलती पूल से पाटशला की रहा जाने लगे पूल भी विद्यार्तियों के हवसलों को दाद देता मानो मन ही मन करा था जहा चाहा वहा राह जुई ने अपने बड़े भाई की साहिता से पूल के उद्गाटन का वुरुत्तांत बनाया और संगनक की साहिता से शिक्षा निरिक्षक के सामने प्रस्तूत किया तो यहाँ जो कहानी है यह कहानी संजय भारत द्वाज इन्होंने अनुवात की है तो छात्रो मुझे आशा है कि आपको यह पाट पसंद आया होगा तो लाइक करे, कमेंट करे और अपने दोस्तों को शेर भी करे और हाँ मेरा येट्व शानल सस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद